हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं संधि पर्व का दूसरा और अंतिम भाग। तुमने कहा कि वो मुंबई के पुलिस कमिश्नर को मारकर भागा है, जबकि उसको तो मैंने मारा था। तुमने? ओ सॉरी। खैर इसकी रिपोर्ट नहीं करेंगे, तुम हमको मैसेज कोड दे दो। इसको सिर्फ नाग मानव ही पढ़ सकते हैं, तुम्हारे लिए बेकार है। ऐसा क्या है? वैसे तो यह रहस्य खोलना मेरे लिए वर्जित है, पर जल्दी वह मैसेज कोड बेकार हो जाएगा और तू भी। पर मैं तुमको तुम्हारी मेमोरी डिलीट करके ज़िंदा भी छोड़ सकता हूँ, बस इसकी कीमत है वह मैसेज कोड। ना तेरी मेमोरी रहेगी ना तू। अब मेरा जहर तुझे उतना ही समय देगा जितनी देर मैसेज कोड के एक्टिवेट रहने में। बता देता, पर उतनी देर तक तू ज़िंदा नहीं रहेगा। एक मिनट, पहले इसका कोड तो पढ़वा लो, वरना इसके साथ साथ कोड भी एक्सपायर हो जाएगा। सही कहा तूने, इसमें कोड है, पढ़ पढ़, ये ज़रूर पढ़ेगा, बस तुम जान नहीं पाओगे। इतना इतना तीव्र विष असंभव। क-, कौन हो तुम? बकवास बंद करो, मैसेज डेटा पढ़ो। ये, ये तो एक्सपायर हो गया। उफ, इतनी सारी मेहनत बर्बाद हो गई। इससे पहले कि इसकी बॉडी मेरे जहर से गलनी शुरू हो, इसे समुद्र में फेंकवा दो। उसका इंतज़ाम यहीं पर है। डायरेक्ट टू सी रास्ता मेरे ऑफिस से होकर जाता है, जिसको देखकर मौत की साँसें रुक जाती थी। आज वो खुद सांस का मोहताज था। मणिधर, मैसेज कोड मिल गया। और तुम सर्परूप में क्यों? वो डोगा ने जब मैसेज कोड, हटो मुझे बात करने दो। नागराज को बुलाओ। बोलो हाला, काम हो गया? नहीं, मैसेज कोड एक्सपायर हो गया। काश मुझे वह कोड पढ़ना मालूम होता। मैं आपका आदेश पाते ही गमत पहुँच गई थी। डोगा के साथ लग भी गई थी। डोगा ने एजेंट को तो बचा लिया पर जीवित नहीं रख पाया। उसने डोगा को एक सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग मैसेज कोड दिया था। हम समय रहते उसके दिए मैसेज कोड को खोल नहीं पाए। बस डोगा को हमें मारना पड़ा। मूल क्षेत्र का रहस्य जानने की कोशिश डोगा की मौत का कारण बन गई। अब भीषण भैरव का रहस्य अगर हम नहीं जानते तो कोई नहीं जानता। अब दूसरा तरीका अपनाएँगे। एक मिनट, ये सब आपको पहले से कैसे पता था? धीरे धीरे समझ जाओगे। परंतु अगर आप ऐसे गुप्त रूप से काम करेंगे तो हमको भविष्य की योजना बनाने में कठिनाइयाँ आएँगी। हमारे एजेंटों का विश्वास हम पर घटेगा। नहीं महा अमात्य, मैं यहाँ विश्वास बढ़ाने आया हूँ, घटाने नहीं। एक एजेंट मर गया और हमको, मैंने सुना है नागराज के विषय में। अगर वह डोगा का मित्र है तो मुझे यह पता है कि उसके साथ क्या करना चाहिए।
एक एजेंट मर गया और हमको भीषण भैरव को मारने का मैसेज कोड भी नहीं मिला। ऊपर से हमें डोगा को मारना पड़ा। क्या यह सफलता है? इस योजना से आपने अपने नए शत्रु बना लिए। नागराज और डोगा दोनों गहरे मित्र हैं। मैंने सुना है नागराज के विषय में। अगर वह डोगा का मित्र है तो मुझे यह पता है कि उसके साथ क्या करना चाहिए। आ, आप नागराज से टकराएँगे? ईश्वर ना करे। मुझे मेरी माँ ने इस धरती पर शांति स्थापित करने को लाई है। ये एक ही तरीके से हो सकता है। धरती की विभिन्न शक्तियों को एक ही छत्र के नीचे लाना। मूल क्षेत्र नागद्वीप के छत्र के नीचे। फिर चाहे सामने नागराज हो या भीषण भैरव। देवी विशाला, महाराज नागराज ने आते ही उनको अपना शत्रु बनाने में सफलता पा ली है, जो सदा मूल क्षेत्र के मित्र थे। नाशक नागराज मात्र लक्ष्य देखता है, शत्रु मित्र नहीं। नगीना को भी देखते हैं क्या? कुछ आभास है कि वह इस वक्त कहाँ पर है? पिछली बार वह भीरू पाशा के मानस रूप में छिपी थी। नगीना! एक बात और, देवी विशाला, कोई और शक्ति भी मूल क्षेत्र के डाटा डूम से जानकारी ले रही है, और मुझे यकीन है कि वह नगीना ही है। अगर उसके पास मूल क्षेत्र की जानकारी पहुँच गई तो मूल क्षेत्र विश्व को नष्ट से, नष्ट होने से मूल क्षेत्र भी बचा नहीं पाएगा। महामात्य की जानकारी सही थी, पर विश्लेषण गलत था। डाटा कहीं और जा रहा है। यहाँ अभी अभी मूल क्षेत्र में एक डाटा अपडेट अपडेट हुआ है। डोगा मारा गया। डोगा? मुंबई क्षेत्र के नागद्वीप एजेंट मेयर ने उसको विष मृत्यु दी है। डोगा को सागर समाधि दे दी गई है। यह सूचना दस सेकंड पहले की है। डोगा अभी गमत से वापस आया था। उसकी इस यात्रा का कोई कारण या वृत्तांत दर्ज नहीं है। डोगा को मैं ढूंढ लूँगा, पर अब नागद्वीप को इसकी सफ़ाई देनी पड़ेगी। उफ, क्या हुआ डोगा को? डोगा तो सख्त जान है। वह उम्मीद से अधिक वह इतना जहरीला बारूद झेल चुका है कि घातक से घातक सर्प विष भी उस पर जल्दी असर नहीं करेगा। उस पर खास विष से वार हुआ है। समुद्र में स्वर्ण नगरी उसको ढूंढ भी सकती है और बचा भी सकती है, परंतु ना हम उनको बता पाएँगे और ना वे डोगा को बचाएँगे। डोगा को मैं ढूंढ लूँगा, पर अब नागद्वीप को इसकी सफ़ाई देनी पड़ेगी। कैसे बचाओगे डोगा को? वह अब तक जीवित होगा क्या? और अगर नागद्वीप से कालदूत से नाशक नागराज से टकराना चाहते हो तो दिव्यास तुमको वापस चाहिए और ये होकर रहेगा। हम तो ढूँढने की सोचा थे द्रोण, परंतु तुम अब तक थे कहाँ और हमारा पता तुमको कैसे चला? मेरा संपर्क स्वर्णनगरी से कट गया था। न जाने कैसे मेरी मेमोरी डेटा भी दूषित होने लगा था। फिर मैं भ्रमित होकर बेहोश हो गया, यानी यूँ समझे कि मेरा कंप्यूटर हैक हो गया था। फिर तुम चैतन्य कैसे हुए? किसी ने मेरी मेमोरी सर्किट को ओवरराइट करके अनजानी प्रोग्रामिंग से डेटा रिकवर कर दिया। मेरी मेमोरी पुनर्स्थापित हो गई। पर स्वर्णनगरी की तकनीक का भी उल्लंघन कर सके ऐसी तकनीक किसके पास है? इसके पास। ध्रुव ने मेरी नई प्रोग्रामिंग की है, वह भी सिर्फ़ स्पर्श से, टच थेरेपी। पर मेरे चैतन्य होते होते यह अदृश्य हो गया। मैंने? मैं तो यहाँ से हिला तक नहीं। वह तुम ही थे ध्रुव। हो सकता है कि वह तुम्हारा मानस रूप हो जिसने मुझे ढूंढ निकाला। और मैंने तुम्हारी प्रोग्रामिंग कैसे की? वह तो मुझे नहीं आता। उसे शायद मैंने स्वयं ही ठीक किया हो, पर यह तय है कि वह तुम ही थे। दूसरा नागराज, एक और ध्रुव।
मैंने भी कुछ ऐसा ही कहा था और अब द्रोण भी। कैसा रहस्य है? ये क्या? ये ब्लैक पावर का काम है धनंजय। मैं मैं पर स्वर्णनगरी से संपर्क स्थापित नहीं कर पा रहा हूँ और मैं देव आयुधगार से स्वर्णनगरी के माध्यम से ही संपर्क कर सकता हूँ। स्वर्णनगरी की कोडिंग बदल दी गई है। अब वहाँ ब्लैक पावर्स की कोडिंग है। यानी देव आयुधगार अब ब्लैक पावर्स के पास है? अभी नहीं, अन्यथा चारों तरफ़ विनाश देखने लग, देखने लगते। देव आयुधगार में उनको घुसने में समय लगेगा और उसी समय का हमको इस्तेमाल करना है। इससे पहले कि कालीवान तक तुम्हारी पुनर्जीवित होने की सूचना पहुँचे, तुमको द्रोण से दिव्यास्त्रों को फिर हासिल कर लेना है। पर मेरे पास दिव्यास्त्रों के कोड नहीं है। और अब मेरे पास देने को कुछ है ही नहीं। ध्रुव, क्या हुआ? आ, पता नहीं, पर तुम संगणक हो, अपनी रैम मेमोरी, अपना कैशे चेक करो। सच में? पर यह तुमको कैसे पता? अब तो तय हो गया कि मेरी मेमोरी तुमने ही चैतन्य की है, मुझे भ्रम नहीं हुआ। अ, जो भी है, सामने हमारे पास समय हमारे पास कम है। तुम तुरंत अपनी ट्रेनिंग शुरू कर दो द्रोण। ठीक है गोरखनाथ, हम नागप्रस्थ के बाहर जाकर अपनी साधना शुरू करेंगे। तुम दोनों अस्त्रों के संधान के लिए आह्वान मंत्र फिर याद करने पड़ेंगे, क्योंकि हर बार अस्त्रों के वॉइस कोड बदल जाते हैं। बस एक बार तुम्हें उनकी शक्तियाँ पहले से पता होने के कारण तुम्हारी अभ्यास प्रणाली बदल जाएगी। अब पहले हम निर्माणास्त्र का वॉइस को वॉइस कोड स्मरण करेंगे और अस्त्रों शस्त्रों के संधान के वॉइस कोड नागराज और ध्रुव पुनः स्मरण करते चले गए। पूरे दो दिनों तक बिना विश्राम के आयुध शिक्षा ग्रहण करने के बाद अब एक बार फिर उनकी परीक्षा का समय था। इस बार तुम्हारा सामना कालीवान की ब्लैक पावर से साक्षात नहीं होगा। इस बार वे शक्तियाँ अलग अलग स्थानों से उभरेंगी। कुछ तुम्हारे अपने होंगे, कुछ पराये और कुछ इनके जैसे, ना अपने न पराये, रोबोल्फ जैसे। नागराज और ध्रुव की परीक्षा शुरू हो गई। इनके अंदर अस्त्र शस्त्र से बचने के लिए रडार फिट है। ये किसी भी अस्त्र से बच सकते हैं। इनकी आँखें ही रडार हैं और उसके कारण ये बच पा रहे हैं। कुछ ऐसा वार करना होगा जिसको इनका रडार हथियार समझ ना समझे, जैसे ये सरकंडे, या ऐसा हथियार जो बचने की कोशिश कर रहे इस रडार का पीछा ही ना छोड़े। ध्रुव के छोड़े सरकंडों की दिशा ऐसी थी कि रडार को वे सिर्फ एक बिंदु दिख रहे थे और नागराज के हवा में उड़ते सूक्ष्म नाग उनको दिख ही नहीं रहे थे। रडार फूटे और साथ में रोबोल्फ का सामूहिक विनाश शुरू हो गया। कुछ ही पलों में मैदान भेड़ियों की लाशों से पट गया। बहुत अच्छे शिष्यों, परंतु सभी रोबोल्फ की आई राडार अभी नष्ट नहीं हुई है। उनको काबू में कैसे? द्रोण को अपने प्रश्न का उत्तर प्रश्न पूरा होने से पहले ही मिल गया। ओह, ये तो स्तंभन वार है। बहुत अच्छा वार है, चकित कर दिया तुमने मुझे। अब ये रोबोल्फ जड़ यानी स्तंभित हो जाएँगे और अरे तुम दोनों स्वयं के वार से ही स्तंभित हो गए, पर यह संभव नहीं। ये वार तो कहीं और से आया। रोबोल्फ भी उस दिशा में जा रहे हैं, परंतु मैंने तो कोई आदेश नहीं दिया। फिर कौन बुला रहा है इनको? चलो मैं स्तंभन वार को काट देता हूँ, आओ देखें। अरे कौन हो तुम? और ये रोबोट तुम्हारे पास कैसे चले आए? मैं योटा हूँ गुरुजी। आप इन भेड़ियों को मार रहे थे, मैं बचा रहा हूँ, इसलिए मेरे पास चले आए। योटा, कहाँ रहते हो तुम? यहाँ कैसे आ गए? ये तो निषिद्ध क्षेत्र है, कोई भी बाहर का व्यक्ति यहाँ प्रवेश नहीं पा सकता है। फिर तुम? वन योटा का घर है, योटा किसी भी वन में कभी भी आ जा सकता है। पर ये तो मशीनी भेड़िए हैं, असली नहीं है। इनको बचाने से क्या तात्पर्य है? इनका हर रूप मुझे प्रिय है, इनको क्षति होते हुए मैं देख नहीं सकता। मुझे इस पर तुमने स्तवन अस्त्र का संज्ञान कहाँ से सीखा? आपसे। आप मेरे गुरु हैं, तभी तो मैंने आपको गुरु कहा। छोटे गुरु। छोटे यानी तुम्हारा कोई बड़े बड़ा गुरु भी है? जी, वह बताना निषिद्ध है। मैं यहाँ दो दिनों से आपके सारे मंत्रों को सुन सुनकर कंठस्थ करता जा रहा था। यानी तुमने ये कोड मुझसे सीखे? ये निषिद्ध है, मैं ये मंत्र कोड तुमको नहीं दे सकता। तो क्या करूं छोटे गुरु? मैंने जो याद किया है वह भूल तो नहीं सकता। मैं भुला सकता हूँ, परंतु उसके साथ साथ तुम्हारी अपनी स्मरण शक्ति भी नष्ट हो जाएगी, यह गलत होगा। फिर उसके बदले मैं आपको क्या दे सकता हूँ छोटे गुरु? गुरु दक्षिणा कहिए तो प्राण भी दे दूँ? प्राण नहीं, मुझे जो चाहिए वह तुम्हारी जिह्वा का अग्रभाग। जो आज्ञा गुरु जी। गुरु भक्ति का अद्भुत उदाहरण था वह। योटा ने एक पल भी नहीं लगाया गुरु की आज्ञा पर गुरु दक्षिणा देने में। ये लीजिए छोटे गुरु, और आज्ञा दीजिए। विजयी भव। तार तार हुआ था या और पुष्ट, इसका निर्णय करना संभव था। आओ दोस्तों, ये आपने क्या किया द्रोण? वह एक बच्चा है, नागेश जैसा, सिर्फ सुनने की इतनी बड़ी सज़ा। रोकिए उसे, हम अभी भी उसकी जीवा पर फिर से जोड़ सकते हैं। उसके सामने पूरा जीवन पड़ा है द्रोण, और हमारे सामने है पूरा ब्रह्मांड, जिसकी रक्षा हमारा कर्तव्य है। मैं उसे रोकता हूँ नागराज, मैं उसके साथ अन्याय नहीं होने दूंगा। पर वह गया कहाँ? पैरों के निशान तक नहीं है। वह इतनी जल्दी दर्जनों रोबोल्फ के साथ कहाँ जा सकता है? कौन था वह? उफ, लगता है वह बदला लेने वापस आ गया है। द्रोण के शस्त्रों से ही द्रोण और हमारा अंत करने। द्रोण के शस्त्रों से तुझे समाप्त करने कोई नहीं आया है। द्रोण स्वयं तुझे समाप्त करने आया है। द्रोण की विद्या जानने वाला हर कोई मारा जाएगा। द्रोण ये क्या, यहाँ मैं हमको पहचान नहीं रहे हो क्या? और तुम फुल बैठक गियर में क्यों आए हो? ये हमको फिर से उन ताबूतों में पहुंचा देना चाहता है। लगता है इसका मेमोरी बैंक फिर करप्ट हो गया है। और ये ऐसा कर भी सकता है नागराज, क्योंकि हमारे दिव्यास भी गायब हो रहे हैं और बाकी सब नागप्रस्थ में, यहाँ हमको कोई सहायता भी नहीं मिल सकती। पर द्रोण एक पल में बदल कैसे गया?
उसका कारण यहाँ था। कालीवान, कुछ अनहोनी हो रही है। हमारे मॉनिटर के अनुसार स्वर्णनगरी के अस्त्र शस्त्र ऊर्जा को कोई खींच रहा है। यह ऊर्जा स्वर्णनगरी से बाहर जा रही है। सत्यानाश। मैं देखता हूँ, कहीं ये धूर्त देव हमसे धोखा तो नहीं कर रहे। हमारे यंत्र बता रहे हैं कि आपकी आयुध ऊर्जा चोरी हो रही है। असंभव, हमने सारे ट्रांसमिशन ब्लॉक कर दिए। उनको तो कोई ऑथराइज देव ही ओवरराइट कर सकता है। ओ क्या? ये तो द्रोण है, हमारा बायो रोबोट। इससे हमारा संपर्क टूट गया था तो हमने इसके मेमोरी बैंक में ब्लॉक सेंड करके छोड़ दिया था। उस ब्लॉक को ब्रेक करना तो संभव ही नहीं है। पर ऐसा हुआ है, हुआ है ना? द्रोण ने ये आयुध ऊर्जा स्वयं के लिए तो ली नहीं है, फिर किसके? नागराज और ध्रुव के लिए। सत्यानाश। मैं तुम्हें कोडिंग देता हूँ, तुरंत द्रोण से संपर्क करके उसे वहाँ इंस्टॉल करो। उसे नागराज और ध्रुव को मृत्यु देने का आदेश दो। रोबोटिक नियम को ओवरराइट कर दो। ये आप क्या कह रहे हैं? आप हमारे सहयोगी अवश्य, पर द्रोण स्वयं हमारा मार्गदर्शन करते हैं। हम उनको रोबोट नहीं मानते। उनके पास तो देवायुध भंडार का भी कोड है। हम उनको हत्यारा नहीं बना सकते। और नागराज ध्रुव तो हमारे हितैषी हैं। आपको ऐसी सलाह देकर हमारा अपमान नहीं करना चाहिए। ओह, आप सही कह रहे हैं, मुझे अपमान नहीं करना चाहिए। क्षमा चाहता हूँ, मुझे सीधे प्राण लेने चाहिए। नहीं समझे? समझ जाओगे पार्टनर। यानी ये बताओ, देव कितनी देर तक सांस रोके रह सकते हैं? यानी छोड़ो अभी, समझ जाओगे। हवा प्राणवायु नहीं आ रही है। वायु संयंत्र को क्या हुआ? वायु संचरण का तुरंत रिपेयर करें। मेरा पुत्र अचेत हो गया है। मैं मैं करता हूँ ठीक। तुम कुछ नहीं कर सकते, पर मैं कर सकता हूँ। पूर्ण स्वर्ण नगरी को हमारे सिस्टम ऑपरेट कर रहे हैं। धोखा, हमारे साथ धोखा किया तुमने। गलत, तुमने धोखा खाया। सोच लो, ध्रुव और नागराज के प्राण लेकर तुम कितने प्राण बचा लोगे? वह भी अपनों के। भेजोगे निर्देश द्रोण को या नहीं? आ, हाँ भेजूंगा मैं। ठीक है, एयर सिस्टम रिस्टोर हो जाएगा। मुझे किसी से मिलने जाना है। लौटने पर मुझे नागराज और ध्रुव के मृत शरीर देखने हैं। जल्दी आता हूँ। कहाँ रह गया? मुझे जल्दी वापस भी जाना है। तुम्हें मुझसे मिलने नहीं आना चाहिए। मेरे पुत्र को इस गठजोड़ की भनक भी लगी तो। तभी तो मैंने तुमको यहाँ बुलाया विशाला। तुम्हारे पुत्र नरकनाशन नागराज को नागदीप मूल क्षेत्र की सत्ता इसलिए नहीं मिली है कि वह दोस्तों को दुश्मन बनाए और हमारा काम बढ़ाए। सत्ता बनाए रखनी है तो नए मित्र बनाने पड़ेंगे। डोगा की मौत की बात कर रहे हो? नहीं, हमारे सामने डोगा की हैसियत मच्छर से अधिक नहीं है। खून तो पी सकता है पर एक बूंद से अधिक नहीं। गमत के विरुद्ध सारी कार्रवाई तुरंत रोक दो। वह इस युद्ध में हमारे साथ है, यानी मूल क्षेत्र के साथ है। ठीक है, तुम मुझे अपने मित्रों की एक सूची क्यों नहीं दे देते? उसको मैं आह, क्या हुआ? किसी ने मुझे तक्षक नगर से जाते देखा था। इतनी पुरानी बात तुमको अब याद आई? पुरानी बात नहीं है, घटना नहीं है।
दशकों पहले घटी घटना नई कैसे हो सकती है? किसी ने मुझे समय धारा में अभी देखा है। उस समय मेरी गोद में नाशक भी था। वो कौन था मुझे पता नहीं, लेकिन अगर वह यह समझ जाए कि नाशक ही मेरा वह पुत्र है तो हम दोनों के अतिरिक्त यह रहस्य जानने वाला वह तीसरा होगा। उसने तुम्हारे भूतकाल को अभी देखा है, यानी वे जो भी है, वर्तमान का ही प्राणी है। तब तो उसे मृत्यु का कारण करना ही पड़ेगा। परंतु ऐसा शक्तिशाली है कौन जो समय धारा में जाकर तुमको देख सके और तुम उसे ना देख सको? और सबसे बड़ी बात यह कि वह समय काल में तुम्हारे पीछे गए ही क्यों? अब बाहर निकल लो गुरुदेव, वरना कहीं कोई गड़बड़ हो गई तो हम हमेशा के लिए तुम्हारी इस काठ की नगरी में फंसे रह जाएँगे। वैसे भी आपने अभी कहा ना, कोई समय धारा में हमारा पीछा कर रहा है। वह मेरा आभास था, गलत भी हो सकता है। अभी तो ये जाने बगैर मैं वापस जा ही नहीं सकता कि तू है कौन। वह भुज, भुजंग सेन तुझे देखकर चौंका क्यों? पर हम तो ये देखने आए थे ना कि मणियाँ कहाँ से आई। उसका उत्तर भी तेरी उत्पत्ति से जुड़ा हुआ है। हमको तेरे जन्म के समय में जाना पड़ेगा, वह जो हमको पता नहीं। तो हम तक्षक राज के पिता वासुकीनाथ के मृत्यु के समय पर जाकर वापस आएँगे। मैंने कभी तक्षक नाग की माँ को नहीं देखा। वे वासुकीनाथ की मृत्यु से पहले ही मर चुकी थी। अब तेरा जन्म वासुकीनाथ की और उसकी पत्नी की मृत्यु के बीच के कुछ सालों में ही हुआ होगा ना? और वासुकीनाथ की मृत्यु का वंशावली में दर्ज समय मुझे पता है। वहीं से हम एक मिनट, मृत्युशैया पर वासुकीनाथ तक्षक राज से कुछ कह रहे हैं। ऐसी बातें सुनना बुरी बात है गुरुदेव। चलो निकलो यहाँ से। मुझे अपनी एक भूल का प्रायश्चित करना है पुत्र, और वो मेरे पुत्र होने के नाते तो तुमको ही करना है। आदेश दीजिए पिताजी। मैंने तुम्हारी माँ के जाने के बाद किसी और से प्रेम किया है। तुम्हारे साथ अन्याय ना हो, इसलिए मैंने कभी भी उससे विवाह नहीं किया। परंतु उससे मेरी एक संतान है, मेरा दूसरा पुत्र, जिसका दायित्व अब तुमको उठाना होगा। मेरे पहले पुत्र को उसको उसका हक देना होगा। ये मेरा मृत्यु पल का अनुरोध है। आ, ऐसा ही होगा पिताजी, मैं मैं वचन देता हूँ। वे कहाँ मिलेंगे? वहीं जहाँ तेरे बचपन में मैंने तुझे घुड़सवारी सिखाई थी। आ, पिताजी! मैं यानी तक्षक राज का सौतेला भाई हूँ। तुझे खुद ही आदतों से आदतों से नहीं लगता? उफ, वह जगह तो मैं नहीं जानता। अब तक्षक राज को वहाँ जाने का इंतज़ार करना होगा और फिर उसका पीछा करना होगा। पर तू इतना भावुक क्यों हो रहा है? ये तुझे सूट नहीं करता। क्या बात करते हो गुरुदेव, पहली बार तो अपने बाप को देखा है, वह भी मरते हुए, तो हो गया बस। सोचने दे मुझे, मैं तक्षक राज को जानता हूँ। तुझे तेरे पिता वासुकीनाथ के अंतिम दर्शन अवश्य कराएगा और तुझे लेने के लिए तक्षक राज जाएगा, पर गुप्त रूप से, एकदम अकेला। हमको बस उसका पीछा करना है और हम तेरे बचपन तक पहुँच जाएँगे। आ, आ, आ गए आप? मुझे मुझे लगा कि आपके आने तक मेरी साँसें समाप्त हो जाएँगी। तुम तो रा, राजा लगते हो, पर कौन हो तुम? वे वे कहाँ हैं? तुमको मैं जानती हूँ, तुम तो राजा हो ना? हाँ, वे मेरे पिता थे, हैं, थे, राजा वासुकीनाथ। अब वे इस दुनिया में नहीं रहे।
राजा राजा वासुकीनाथ, असंभव। वे तो आम आदमी बनकर मिलते रहे और अब वे नहीं रहे। आ, अब अब उनकी इस निशानी को तुम ही संभालो। मैं उनके पास आ, माँ! अरे सुनिए, ये तो चल बसी। मालकिन, ये दवाई मालकिन। आ, आ, आप कौन है और मालकिन को क्या हुआ? मैं तक्षक राज, इनके पिता, इनके पति मेरे दिवंगत पिता राजा वासुकीनाथ थे। यह बच्चा मेरा भाई है, मेरे साथ जाएगा, पर तुम कौन हो? मैं इनका पुराना सेवक हूँ, बचपन से इनके साथ हूँ। मैंने घाट पर वासुकीनाथ के बारे में सुना है, दुख का विषय है। आपकी दुविधा मैं समझता हूँ, आप अपने भाई को लेकर जाइए, मैं यहाँ पर सब संभाल लूँगा, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। ये रखो, ये माता जी की अंतिम क्रिया और तुम्हारे जीवन यापन के लिए काफ़ी होंगे, और दोबारा इधर मत आना। समझ गया मालिक। तो ये थी तेरी कहानी जिसे जानने के लिए मैं मरा जा रहा था। देखा नहीं कितना छोटा था मैं, तुमको याद है? अपनी इतनी छोटी उम्र की कोई बात? मेरा छोड़, मैं तो राह के पैबंद को मखमल। गुरुदेव! क्या हुआ? भूत! गया? हाँ गया। तक्षक रात तो गया। अगर भविष्य में वह हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चला तो मैंने सावधानी बरती है। इसे ऐसे नक्षत्र में पैदा किया है कि यह अल्पायु होगा, काम करेगा और चला जाएगा। ये ये कौन थे? बता तो ये मेरे ही बारे में बात है तो ये बात तो ये मेरे ही बारे में कर रहे थे। मुझे अल्पायु कह रहे थे। अल्पायु क्या होता है? ओ, यानी तेरी बुद्धि उस आयु तक ही विकसित होनी थी, पर दैववश तूने अमृत पी लिया और मृत्यु को टालकर इनकी योजना को बर्बाद कर दिया। पर इनकी योजना थी क्या? मैं इसे पहचानता तो नहीं, पर इसकी आवाज़ मैंने कहीं सुनी है, बस ध्यान नहीं आ रहा है। मुझे खतरा महसूस हो रहा है, अब यहाँ से निकलना होगा, वरना अरे क्या हुआ? अवरोध, किसी ने अवरोध लगाया है। मैं अपने मानस रूप को अपने शरीरों तक नहीं ले जा पा रहा हूँ। अवरोध यानी हम यहाँ पर फंस गए? मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल लूँगा। अच्छा हुआ, क्या अच्छा हुआ? अब हमको ना जाने कब तक यहाँ पर रहना पड़ेगा। और उस समय का उपयोग हम आपका अतीत जानने के लिए कर सकते हैं। मेरा अतीत? वो क्यों? हम इतना तक्षक नगर और इसके इतने समय काल में घूम चुके हैं गुरुदेव, पर अभी तक मुझे तुम्हारे दर्शन नहीं हुए। हम सभी के रूप यहाँ मौजूद है तो तुम अभी तक दिखे क्यों नहीं? कौन हो तुम गुरुदेव? तो इतना मूर्ख भी नहीं है जितना मैंने समझा था नागपाशा। लेकिन फिलहाल इस अवरोध लगाने वाले के बारे में जानना ज़रूरी है। मेरे बारे में बाद में जान लेना। द्रोण, आर पार की लड़ाई लड़ने के मूड में है ध्रुव। हमें इसे नष्ट करना होगा या यह हमें नष्ट कर देगा। हमारा गुरु है ये ना, नागराज। गुरु पर कैसे वार करे? वैसे भी हमको दिव्यास इसी ने तो सिखाए हैं, इसलिए इसके पास हमारे हर वार की काट होगी। बात तो सही है, गुरु पर घातक वार करना सही नहीं होगा। फिर क्या गुरु दक्षिणा में अपनी प्राण दे दे? देने की आवश्यकता नहीं, मैं स्वयं ले लूँगा चक्रशूल द्विगुणा से। पेड़ों की आड़ लो ध्रुव। आ, बाल बाल भी नहीं बचे, ये तो बहुत धार धार है।
द्रोण से हम दिव्यास्त्र युद्ध में नहीं जीत सकते, क्योंकि वह इनका प्रयोग उतनी आसानी से कर सकता है जितनी आसानी से मैं सर्प रस्सी या तुम स्टार लाइन पर झूलते हो। गुड, तो फिर द्रोण के विरुद्ध हम वही क्यों ना करें जो हम आसानी से कर सकते हैं? क्या ये झूलना? तुमने ही तो कहा था। तुम कहीं भी छिप नहीं सकते शिष्यों, तुम्हारे प्राण दक्षिणा तो मैं लेकर ही आ। रुक जा नागराज, वरना मुझे प्राण दक्षिणा अगर तेरी पीठ के रास्ते लेनी पड़ी तो वह भी मैं ले आ आ ध्रुव, अब मैं तुझे आ। कुछ देर तक यह सिलसिला जारी रहा। यह द्रोण तो उन दानवों दोनों पर दया दिखा रहा है, नरमी से लड़ रहा है। शायद तुमको स्वर्णनगरी की जनसंख्या कम करनी है मंत्री। नहीं, मैं इसके जैविक रोबोटिक कोड को ओवरराइट कर देता हूँ, फिर ये स्वयं निर्णय न लेकर सिर्फ हमारे आदेश का पालन करेगा। बस बहुत हो गया। द्रोण के देवायुध से एक अस्त्र निकलकर भूमि में समाता चला गया और पूरे क्षेत्र में विचित्र आयुध की पौध भूमि से उगने लगी। अब धराबली ये देवायुध तुम दोनों को ढूंढ ढूंढ कर मारेगा तब तक जब तक तुम दोनों के चीथड़े नहीं उड़ जाते। उफ, इस धराबली को दूसरे दिव्यास्त्र आसानी से काट सकते हैं। इस दिव्यास्त्र की काट तो मिल जाएगी, लेकिन फिर द्रोण और शक्तिशाली देवायुध का संगान करेगा, हमारे लिए मुश्किल बढ़ जाएगी। सही कहा, मैं नाग शक्तियों से भी द्रोण का सामना कर सकता हूँ। ये काम बस तुम ही कर सकते हो नागराज, और कोई द्रोण के आगे एक पल भी नहीं टिक सकता। मैं गुरु द्रोण को रोकने की कोशिश करता हूँ, तब तक तुम बस बचे रहना। कोशिश ज़रूर करूँगा। और फिर एक असंभव युद्ध की शुरुआत हुई। एक अमोघ शस्त्र था और दूसरा अचल पर्वत पर्वत। सावधान द्रोण, मैं तुम्हारे प्राण नहीं लूंगा, पर उन्हें पंगु बनकर जाने पर मजबूर अवश्य कर सकता हूँ। और मैं तुम्हें किसी एक न एक को तो हार माननी ही थी। और दोनों ही बाध्य थे, नागराज गुरु पर घातक वार करने के लिए और द्रोण नागराज और ध्रुव को मारने के आदेश का पालन करने के लिए। आह, ये तो ब्लैक एनर्जी है, यानी अब तुम ब्लैक पावर के आदेशों का पालन कर रहे हो द्रोण। बुरी खबर है ना? मौत की खबर हमेशा बुरी ही होती है, अपनी खुद की मौत की तो सबसे अधिक। खबर बुरी है पर तुम्हारे लिए द्रोण, जिस ब्लैक एनर्जी से तुम मुझे मारना चाहते हो मैं उसके खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता पैदा कर चुका हूँ। ओह, मौत के सामने शेख ही नहीं बगाड़ते शिष्य, क्योंकि मौत के पास लाख तरीके होते हैं। ब्लैक एनर्जी ना सही तो देव ऊर्जा सही, प्राण दक्षिणा तो देनी पड़ेगी तुझे भी और शिष्य ध्रुव को भी। उफ, अब ये भूमि पर बालियों की तरह उगने के साथ साथ पेड़ों पर फूल फूलों की तरह भी उगने लगे हैं। अब पेड़ों की आड़ भी सुरक्षित नहीं रही। जो सोचना जल्दी सोचना पड़ेगा, वरना द्रोण हमसे गुरु दक्षिणा वसूल ही लेगा। बस, और कष्ट नहीं दूंगा। कुछ ही पलों में शरीर तुम रखना और तुम्हारे प्राण मैं रखूंगा। उफ, ये सारे धराबली एक साथ मुझ पर निशाना साध रहे हैं। अब ये एक साथ मुझ पर मृत्यु किरण बरसाएंगे और ऐसा होते ही तुझको शर्म से जमीन में गड़ जाना चाहिए नागराज।
ध्रुव और नागराज एक दूसरे के इशारे बखूबी समझते थे। दर्जनों मृत्यु किरणें ध्रुव का निशाना बनाने के लिए लपकी। लेकिन अब उनके और ध्रुव के बीच द्रोण का वह शरीर था जिसको नागराज ने खुद तो हिलने का अवसर नहीं दिया था, लेकिन खुद सर्प सुरंग बनवाकर किरणों के रास्ते से अलग हट गया था। द्रोण खुद अपने ही वार का निशाना बन गया था। मुझे तुम्हारी बात बिल्कुल नहीं माननी चाहिए थी। द्रोण बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। मुझे उसको वापस बुलाना होगा तुरंत। कहीं और किसी को, किसी और को बहुत की भी गहरी चोट लगी थी दिल पर। मार दो मुझे, मुझसे अच्छा तो रावण था, कम से कम उसने अपनों से दुश्मनी नहीं की थी। मैं दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा शैतान हूँ, सबसे बड़ा। गलत डैड, सबसे बड़े शैतान आप नहीं हैं, आप तो मार देते हैं। सबसे बड़ा शैतान तो जिंदा रखता है, तड़पाता है, हर पल उस मौत का एहसास कराता है जो तड़पने वाला पाना चाहता है, पर वो मौत उसे मिलती नहीं। मैं हूँ आपसे भी बड़ी शैतान कमांडर नताशा। अब no batteries no power dad, अब पता चलेगा। अब अपने बाएं हिस्से को आप बायो एनर्जी और नर्वस सिस्टम की कनेक्टिविटी से ही चला पाएंगे। 500 किलो के वजन को हर चार कदम पर सांस लेने रुकेंगे और फिर एक दिन में वह भी बंद कर दूंगी। और ये सिर्फ जलज का बदला है डैड, ऋषि का हिसाब तो मैं आपको दोबारा जिंदा करके लूँगी। मैं मैं बदल गया हूँ, पूरी तरह से बदल गया हूँ, पर तुमसे किसी रियायत की उम्मीद नहीं है मुझे। हिल मिलेगी भी नहीं, क्योंकि आपका भरोसा तो शैतान भी नहीं करेगा। इंसान तो करेगा ना, नक्षत्र करेगा, भरोसा भी करेगा, क्योंकि मैं इसको रोबो सिटी का कंट्रोल देता हूँ। ये लो नक्षत्र, मेरा पर्सनल प्रोसेसर कोड। इसमें रोबो सिटी के हर कमांड के साथ साथ हर रोबो सैनिक में फिट चिप का कंट्रोल भी है। हा हा हा, आप अपना राजपाट किसी दूसरे को देंगे? कभी नहीं, असंभव। ये चिप फेक है। नहीं नताशा, मैं इस चिप को पहचानता हूँ। यही लेने के लिए मैं कोशिश कर रहा था। ये काम कर रहा है, पर पर इस पर तो नताशा का हक होना चाहिए, हक होना चाहिए। नताशा, जलज और ऋषि का। नताशा को दिया तो वह इस, इसे ध्रुव को दे देगी और ध्रुव के हाथों से यह उसके पास पहुंच जाएगी जिसने रोबो सिटी हथियाने के लिए पहले हमारे सिर्फ फाइनेंशियल ग्लोबल बैंक के जनरल मैनेजर सिपन्ना पर लोन वसूलने का प्रेशर डाला और फिर सिपन्ना मेरे डैड? मेरा दोस्त सिपन्ना तुम्हारे डैड कैसे? तुम्हारे पिता तो मुझे गोद लिया था उन्होंने। वह मेरे जैसे कई अनाथ बच्चों के डैड थे। हर ख्वाहिश पूरी की मेरी, पर उन्होंने तो सुसाइड किया था। पिस्तौल उसकी थी, पर गोली किसी और ने चलाई थी। किसने? पुरानी बात है, भूल जाओ। बस अब रोबो सिटी को ऐसे चलाना कि इस पर जो रोबो नाम का कलंक लगा है वह धुल जाए। तुम और मम्मी अ, अ, श्वेता तो यहीं रहेंगे। नताशा और ऋषि जलज भी इस सिटी में अपनी मर्ज़ी से जब तक चाहे रह सकते हैं। मैं बाकी जीवन चीना के जंगलों में गुजारूंगा। बस ये सिटी ध्रुव के हाथों में नहीं जानी चाहिए, वरना सिपन्ना की मौत बेकार हो जाएगी। कौन है गोली चलाना वा, चलाने वाला वह हाथ? ध्रुव कौन लगता है उसका?
मैं अब किसी युद्ध का कारण नहीं बनूँगा। चाहो तो स्वयं पता कर लो, वरना मेरी सलाह है कि जो सुना है भूल जाओ। विदा। डैड! रो क्यों रहे हो? रोबो जैसा दोस्त मिला है तुम्हें, जिसने पूरा साम्राज्य तुम्हारे नाम कर दिया। ये सब तुम्हारा है, मैंने कहा था ना रोबो से। तुम हमेशा ध्रुव से प्रतिस्पर्धा करते हो ना? लो, आज रोबो प्रेम में तुमने ध्रुव को बहुत पीछे छोड़ दिया। नक्षत्र को ताना क्यों मार रही हो नताशा? रोबो ने खुद ही ना खुद ही बताया ना कि तुमको रोबो एम्पायर क्यों नहीं देना चाहता। इसमें तुम भैया और नक्षत्र का कंपैरिजन क्यों कर रही हो? मुझे रोबो एम्पायर अगर चाहिए होता तो इसे मैं खुद ले लेता, बहुत पहले। मुझे अब बस अपने गॉडफादर सिपन्ना के हत्यारे से सिटी को बचाना है। वादा करो तो मैं अभी इस सिटी को छोड़ दूँगा, श्वेता के साथ। सॉरी फॉर इंटरप्शन सर, हम सिर्फ आपका आदेश मानेंगे। सुप्रीम रोबो ने अगर रोबो सिटी आपको सौंपी है तो कुछ सोचकर ही किया होगा। देख लिया रोबो फ्रेंड, तुम भी अब रोबो की सन सिटी के पार्टनर बन गए हो। तब तो ध्रुव को तुमसे कभी दोस्ती और शादी नहीं करनी चाहिए थी नताशा। यह तो रोबो की सिर्फ एक सिटी है, तुमने तो उसकी, तुम तो उसकी बेटी हो, उसका खून। मैं अपने रोबो नाम के कलंक को धोने की लगातार कोशिश कर रही हूँ नक्षत्र, दूर जा रही हूँ रोबो से, पर तुम तुम तो उसके पाप के दलदल में अपनी मर्जी से धंस रहे हो। तुमने अपने ऊपर लगे कलंक को धोया नताशा, नक्षत्र और मैं इस सिटी पर लगे कलंक को धोएँगे, बाकी तुम्हारी मर्जी, रहना या जाना तुम्हारा डिसीजन है। जा रही हूँ श्वेता, पर वापस आने के लिए इस सिटी का कलंक तो मैं ही धोऊँगी, धमाके के साथ। चलो ऋषि जलज। ध्रुव के परिवार में गहरी दरारें पड़ रही थी और वह इन सबसे अनजान था। द्रोण ना जाने कहाँ गायब हो गया नागराज, और वह बच्चा भी कहीं नजर नहीं आ रहा। सिर्फ वही नहीं, उन रोबोल्फ की सेना का भी कोई चिन्ह नहीं है। मेरे सर्प तक कोई चिन्ह ढूँढने में नाकाम रहे। आ, ये क्या, इतना भीषण भूकंप कैसे आ गया? नवनिर्मित नागप्रस्थ के नवनिर्वाचित महाराज विशांक के राज तिलक पर आप सादर आमंत्रित हैं। आपकी उपस्थिति नागप्रस्थ के साथ आपकी मित्रता का प्रतीक होगी और विश्व में शांति स्थापित करने में अमूल्य योगदान। विशांक, ये क्यों किया तुमने? निर्माण पत्र को क्यों काट दिया? क्योंकि मैं मैं अपना दिल काट कर नहीं दिखा सकता कि उसमें क्या है। अर्थात यह निमंत्रण पत्र है, इस पर मेरी जगह नागराज लिखा होना चाहिए। विशांक अचानक बदला निर्णय। विशांक का अचानक बदला निर्णय हुए इस महागाथा में क्या तूफान लेकर आएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। नागपाशा और गुरुदेव के रहस्य और गहरा गए और किसी ने उनकी वापसी पर अवरोध लगा दिया है और वे काठ की नगरी में ही फंसे रह गए। मूल क्षेत्र विशाला के प्रतिनिधि नरकनाशन नागराज के अधीन है, तो स्वर्ण नगरी अब कालीवान और ब्लैक पावर्स के कब्जे में है। सभी पुण्यात्माएँ वापस जीवित तो हो चुकी हैं, किंतु एक महायुद्ध उनकी प्रतीक्षा कर रहा है, जहाँ उन्हें शत्रुओं के साथ ही मित्रों से भी लड़ना होगा। डोगा की बलाई बलि चढ़ाई जा चुकी है, क्या किसी और की भी बलि लेगा ये बलि पर्व? प्रतीक्षा कीजिए इस महायुद्ध के अगले खंड की। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बलि पर्व में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।